How to remove headphone symbol in Samsung keypad mobile. तो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे, अगर आपके पास भी सैमसंग का कीपैड वाला मोबाइल है और आपको इसमें आ गई है दिक्कत कि इसमें ऊपर की तरफ headphone मोड बना हुआ आ रहा है, यानी आप लीड लगाते हो तो ये ईयरफोन वाला आ रहा है पर ये भी ये हट नहीं रहा है, आपकी लीड नहीं लगी है तब भी, तो यहाँ पे हमारे फ़ोन में लीड नहीं लगी है, तो हम इसको कैसे हटा सकते हैं। इसकी वजह से क्या होता है कि हमारे फ़ोन में जो रिंगटोन है वो भी सही से नहीं बजती है और कोई कॉल हम रिसीव करते हैं तो उसकी आवाज़ भी हमको नहीं आती है। तो इसको हटाने के लिए मैं आपको दो से तीन तरीके बताऊंगा, तो आप इन तरीकों को फॉलो कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू कर लेना है, यानी रीस्टार्ट कर लेना है। तो आपको पता है लॉन्ग प्रेस करके आप इसे बंद कर सकते हैं और आपका फ़ोन बंद हो जाएगा और आप इसे फिर से चालू कर लीजिए और शायद इसके बाद आपकी दिक्कत ठीक हो जाए और आपको जो headphone सिंबल बना हुआ आ रहा है वो हट जाए। पर कभी कभार ये तरीका काम नहीं करता है। अब यहाँ पे मैं आपको बताता हूँ दूसरा तरीका, जिस तरीके से शायद आपके फ़ोन से ये सिंबल हट जाए। तो इसके लिए पहले हम इसे चालू कर लेते हैं और आपको बताते हैं। तो फिर आपको जाना है मेन्यू बार में दूसरे स्टेप के लिए। यहाँ पे आपको नीचे की तरफ जाना है, यहाँ पे आपको सेटिंग्स ऑप्शन ढूंढना है, इसको ढूंढिए, ओपन करिए। यहाँ पे आपको सबसे नीचे की तरफ आपको मिलेगा रीसेट, रीसेट पे जाइए। यहाँ पे आप देखिए रीसेट सेटिंग, इसको देखिए और इस पर क्लिक करें, यस पे क्लिक करें और ध्यान रहे यहाँ पे आपका जो पर्सनल डेटा है वो लॉस्ट हो सकता है, आपके मोबाइल नंबर वगैरह, तो उसका ध्यान रखिएगा, आप उसका बैकअप ले लीजिएगा। यस पे क्लिक करें, अगर पासवर्ड मांगता है तो one two three four enter करें और ओके करें, फिर कंफर्म कर दीजिए उस पासवर्ड को और ओके कर दीजिए। इसके बाद आपकी जो सेटिंग है रीसेट हो जाएगी और शायद आपका जो सिंबल है वो हट जाएगा। तो यहाँ पे हमारा सिंबल अभी भी नहीं हटा है। अब मैं आपको बताने वाला हूँ तीसरा तरीका जिससे शायद आपका सिंबल हट जाए, तो हम इसे ट्राई करते हैं फिर आपको बताते हैं। अगर फिर भी आपका headphone सिंबल का ऑप्शन नहीं हटता है तो यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे मेन्यू बार में जाना है और अपना एफएम रेडियो चालू करना है और यहाँ पे आपको अपने फ़ोन में लीड लगा लेनी है, यानी headphone लगा लेना है। और headphone लगाने के बाद अपना जो गाने वगैरह हैं आप उसे चलाइए, तो प्ले करिए। और यहाँ पे हम पहले जो रेडियो है यानी एफएम उसको ओपन कर लेते हैं। और यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको जब ये गाना चलता रहे तो गाने चलते हुए आपको बीच में अपने headphone को यानी अपनी लीड को निकाल देना है। तो यहाँ पे आपको ऐसे करना है और ऐसे करके निकाल दीजिए और आपके पास ये ऑप्शन आता है तो आप इसे बैक करके देखिए, आपका जो ऑप्शन है हट जाएगा। आप इस स्टेप को पाँच से छः बार फॉलो करें और शायद आपकी जो दिक्कत है वो ठीक हो जाएगी। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी और नई वीडियो में।